सो, आज के टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं the cell. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सपोज कीजिए यदि आपको एक घर बनाना है तो उसके लिए सबसे मेन चीज़ क्या है? ब्रिक्स, मतलब ईटा। ईंटे को मिला के एक घर बनाएंगे, मतलब बहुत सारी ईंटों को मिलाते जाएंगे मिलाते जाएंगे, जोड़ते जाएंगे जोड़ते जाएंगे, तो हमारा एक घर तैयार हो जाएगा। और वही चीज़ हम लोग कैसे बने हैं, हम लोग तो ऐसे लंबे चौड़े बन के थोड़ी ना आ गए हैं। तो सेल से मतलब एक छोटा सा डॉट है, डॉट को मिलाते जाएंगे मिलाते जाएंगे, बहुत सारे ये डॉट्स मिलते जाएंगे। इसे हम डॉट्स नहीं बोलेंगे, इसे हम सेल बोलेंगे। तो ये सेल बहुत सारे सेल को मिला के हम लोग बने हैं। तो इतनी बात तो आप लोग समझ में आ गई होगी। आप लोग देख सकते हैं इस बॉडी में कितने सारे सेल हैं, हजारों करोड़ों अरबों खरबों बहुत सारे सेल हैं हमारे बॉडी में। तो सेल के नंबर से अब हम पढ़ते हैं। तो सेल के नंबर होता है दो, एक ये होता है यूनिसेलुलर और एक मल्टीसेलुलर। ऐसा तो नहीं है कि सारे चीज़ में, अ, बहुत सारे सेल हों, किसी में कम हो सकते हैं, किसी में ज़्यादा हो सकते हैं, किसी में एक सेल हो सकते हैं, मतलब बस वो एक ही सेल का बना हो, मतलब ये जो डॉट है ना इतने ही बराबर हो और वो एक क्या हो, ऑर्गेनिज्म हो। तो ऐसे मतलब जिसके अंदर एक सेल होते हैं उसे हम लोग यूनिसेलुलर कहते हैं, और ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर बहुत सारे सेल होते हैं उसे हम लोग मल्टी सेलुलर कहते हैं। तो यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल हो गया एमूबा। एमूबा एकदम इतना छोटा होता है, बहुत छोटा होता है, उसके अंदर एक ही सेल होता है। और मल्टी सेलुलर का एग्जाम्पल हो गया हम लोग, हम लोग के अंदर बहुत सारे सेल होते हैं। तो इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो अब हम बात कर लेते हैं सेल स्ट्रक्चर के बारे में। तो ये जो सर्किल है ना, सर्किल का जो आउटर कवरिंग, मतलब ये जो लम, ये आउट वाला लाइन है, इसे हम लोग सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। और इसके अंदर जितने भी सामान से ना, इसे हम लोग प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। तो अब कुछ से, ये सेल मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ लेते हैं। तो सेल मेम्ब्रेन क्या होता है? सेल मेम्ब्रेन होता है outer covering of the cell, मतलब सेल के जो आउटर कवर में होता है उसे हम लोग सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। ये प्लांट्स में भी होता है, एनिमल्स में भी होता है, और ये सेमी परमेबल होता है, मतलब ये जिस चीज़ को चाहेगा वही चीज़ इसके अंदर आ पाएगा और फालतू चीज़ को ये बाहर निकाल के फेंक देगा। सेल वॉल के बारे में अब हम कुछ बात कर लेते हैं। सेल वॉल क्या होता है, मतलब ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है? तो सेल वॉल बस प्लांट में होता है, ये ह्यूमन बीइंग्स में या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म में नहीं होता है, ये बस प्लांट ही में प्रेजेंट रहता है। तो ये, तो ये क्या है? ये भी outer covering of the cell है। ये, ये हो गया हमारा सेल, ये सेल के ऊपर ये हो गया हमारा सेल मेम्ब्रेन, और सेल मेम्ब्रेन के बाहर होता है ये सेल वॉल। ये सिर्फ प्लांट्स में होता है, ये हम, ये ऑर्गेनिज्म में नहीं होता है। तो हम सेल मेम्ब्रेन के बारे में तो बात कर ली अच्छे से, अब प्रोटोप्लाज्म के बारे में बात कर लेते हैं। तो प्रोटोप्लाज्म को हम टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, एक होता है साइटोप्लाज्म और एक होता है न्यूक्लियस। तो अब हम साइटोप्लाज्म के बारे में डिस्कस करते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं इस साइटोप्लाज्म के अंदर कितने सारे छोटे-छोटे सामान हैं। तो इसे हम लोग सामान नहीं कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं ऑर्गेनेलीज।
और ये ये जो ऊपर आउटर कवरिंग है, इसे हम लोग कहते हैं सेल मेम्ब्रेन। ये हो गया हमारा वैक्यूल, ये हो गया रफ इंडोप्लाज्मिक रेटियम, ये ये हो गया गोल्गी एपोट्रियस, ये हो गया साइटोप्लाज्म, ये हो गया स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटियम, ये हो गया राइबोसोम, ये हो गया सेंट्रोसोम, ये हो गया लाइसोसोम, ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये सारे सब्सटेंस होते हैं साइटोप्लाज्म के अंदर। इसमें से ये जो छोटा सा सर्किल है ना, ये जो एकदम छोटा सा, इसे हम लोग कहते हैं न्यूक्लियस। और अब हम न्यूक्लियस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि एक सेल के अंदर न्यूक्लियस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में हम कुछ नॉलेज एक्वायर कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस कुछ ऐसा दिखता है और इसके आउटर कवरिंग होते हैं। तो मैं इसके बारे में कुछ बता देती हूँ। न्यूक्लियस, ये हो गया क्रोमेटिन। तो ये सारे सब्सटेंस होते हैं हमारे न्यूक्लियस के अंदर।